Hello dosto, aaj ke is video में मैं आपको बताने वाला हूं flipkart me address kaise dale, flipkart me address kaise bhare। दोस्तों अगर अभी flipkart से कोई भी सामान ऑर्डर करते हैं तो उसमें address फिल करना पड़ता है, address भरना पड़ता है। तो address में आप क्या डालिएगा, क्या भरिएगा कि आपका सामान आपके घर पे आपको रिसीव हो जाए।
दोस्तों
दोस्तों अगर channel पे नए हो तो channel को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
दोस्तों
दोस्तों flipkart me address डालने के लिए, address को भरने के लिए सबसे पहले आपको flipkart ऐप को ओपन कर लेना है। flipkart ऐप को ओपन करने के बाद इसके बाद इस तरीके से पेज यहाँ पर आपको दिखाई देगा। दोस्तों address को भरने के लिए, address को डालने के लिए आपको नीचे में बहुत सारा ऑप्शन दिखाई देगा, होम, एक्सप्लोरर, कैटेगरीज, अकाउंट। तो दोस्तों address को भरने के लिए, address को डालने के लिए यहाँ पर आपको अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको इस तरीके से पेज दिखाई देगा। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको बहुत सारा ऑप्शन दिखाई देगा। तो कहाँ पर आपको address भरने का ऑप्शन मिलेगा मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आपको बहुत सारा ऑप्शन दिखाई देगा। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं अकाउंट सेटिंग का यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा और नीचे में आपको बहुत सारा ऑप्शन दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेव्ड एड्रेसेस। तो यहाँ पर आपको सेव एड्रेसेस पे क्लिक करना है। सेव एड्रेसेस के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद इस तरीके से पेज यहाँ पर ओपन हो जाएगा। दोस्तों अगर आपने पहले से कोई भी address को सेव किया होगा तो यहाँ पर आपको address दिखाई देगा, यानी आपने पहले से कोई भी address को ऐड किया होगा तो address आपको नीचे में दिखाई देगा।
दोस्तों
दोस्तों flipkart me address डालने के लिए यहाँ पर आपको ऊपर में एक ऑप्शन मिलेगा ऐड ए न्यू address. तो यहाँ पर आपको ऐड ए न्यू address पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारा ऑप्शन दिखाई देगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐड delivery address. तो यहाँ पर आपको delivery address डालने का, भरने का ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो कैसे आपको address को भरना है, कैसे आपको address को फिल करना है, ये सभी जानकारी मैं आपको इस video में बताऊंगा। तो आपको video को ध्यान से देखना है, तभी आप address को अच्छे से फिल कर पाइएगा। दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा फुल नेम। तो यहाँ पर आपको अपना फुल नेम डालना है कि आप किस नाम से अपना सामान को मंगवाना चाहते हैं, उस नाम को यहाँ पर आपको डाल देना है। तो चलिए मैं अपना नाम यहाँ पे डाल देता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हो कि मैं किस तरीके से नाम यहाँ पे डाल रहा हूँ। तो आपको अपना नाम डाल देना है। अपना नाम डालने के बाद अब आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा फ़ोन नंबर। तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। दोस्तों आप मोबाइल नंबर वही डालिएगा जो आपका मोबाइल नंबर चालू हो, जिससे दोस्तों इस नंबर पर डिलीवरी बॉय आपको एक बार कॉल करेगा। जब आपका सामान आपके घर पे आएगा तो डिलीवरी बॉय आपको एक बार कॉल करेगा। तो यहाँ पर आपको अपना चालू नंबर यहाँ पे आपको डाल देना है। तो चलिए मैं अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर मैंने अपना मोबाइल नंबर डाल दिया। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा पिन कोड। तो यहाँ पर आपको अपने एरिया का पिन कोड डाल देना है। जो भी आपके एरिया का पिन कोड होगा वह पिन कोड यहाँ पे डाल देना है। आपके आधार कार्ड में पिन कोड होगा तो आपको उस पिन कोड को यहाँ पे डाल देना है। तो चलिए मैं पिन कोड यहाँ पे डाल देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे मैंने अपने एरिया का पिन कोड डाल दिया। पिन कोड डालने के बाद दोस्तों आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा स्टेट।
और सिटी। दोस्तों आप जैसे ही पिन कोड डालिएगा तो स्टेट और सिटी ऑटोमेटिक यहाँ पे ऐड हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिहार यहाँ पे सेलेक्ट हो चुका है, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट भी सेलेक्ट हो चुका है। तो आप पिन कोड डालिएगा तो स्टेट और सिटी ऑटोमेटिक यहाँ पे ले लेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा हाउस नंबर बिल्डिंग नेम। तो यहाँ पर आपको अपना हाउस नंबर और बिल्डिंग नेम यहाँ पे आपको डाल देना है। अगर दोस्तों आपको हाउस नंबर और बिल्डिंग नेम नहीं पता है तो दोस्तों अगर आप गांव में रहते हो तो अपने गांव का नाम डाल दीजिएगा। अगर आप शहर में रहते हो तो अपने शहर का नाम यहाँ पे डाल दीजिएगा।
तो चलिए
चलिए मैं यहाँ पे अपने गांव का नाम यहाँ पे डाल देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर मैंने अपने गांव का नाम डाल दिया। गांव या शहर का नाम डालने के बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा रोड नेम एरिया कॉलोनी। तो यहाँ पर भी अगर आप शहर में रहते हो तो शहर का नाम डालिएगा, अगर आप गांव में रहते हो तो अपने गांव का नाम डाल दीजिएगा। या दोस्तों यहाँ पर आप फुल एड्रेस भी फिल कर सकते हैं, जैसे कि आपका विलेज कहाँ पर हुआ तो विलेज डाल दीजिएगा। उसके बाद आपको अपना पोस्ट ऑफिस डाल देना है। उसके बाद आपका डिस्ट्रिक्ट कहाँ है तो डिस्ट्रिक्ट भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर आपको अपना फुल एड्रेस यहाँ पे फिल कर देना है। तो चलिए मैं अपना फुल एड्रेस यहाँ पे डाल देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर मैंने अपना फुल एड्रेस यहाँ पे डाल दिया। फुल एड्रेस डालने के बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा add near famous shop mall landmark. अगर दोस्तों आपके घर के पास में कोई फेमस शॉप है, कोई फेमस दुकान है या कोई भी मॉल है या कोई भी लैंडमार्क है, या दोस्तों आपके घर के पास में कोई भी दुकान होगा या कोई भी कोचिंग होगा तो उस दुकान या फेमस शॉप या लैंडमार्क का नाम यहाँ पर आपको डाल देना है।
फेमस।
तो चलिए मेरे घर के पास में ही एक दुकान है तो मैं इस दुकान का नाम यहाँ पे डाल देता हूँ। तो इसके लिए यहाँ पर आपको add near famous shop mall landmark पे क्लिक करना है। तो चलिए मैं इस पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको डाल देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। दोस्तों मेरे घर के पास में ही एक दुकान था तो मैंने उस दुकान का नाम यहाँ पे डाल दिया। उसके बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा टाइप ऑफ एड्रेस। आपको नीचे में दो ऑप्शन दिखाई देगा, होम। अगर दोस्तों आपने अपने घर का एड्रेस डाला है तो यहाँ पर आपको होम सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों अगर आप कहीं पर आके कोई भी काम करते हो तो यहाँ पर आपको वर्क सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे घर का ही एड्रेस डाला हूँ तो मैं यहाँ पे होम सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे होम को सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद दोस्तों आपको इन सभी एड्रेस को सही से एक बार देख लेना है। आपको सही से इन सभी एड्रेस को मिला लेना है। तो आप सही से एक बार एड्रेस को देख लीजिएगा। उसके बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा सेव एड्रेस। तो यहाँ पर आपको सेव एड्रेस पे क्लिक करना है। सेव एड्रेस पे क्लिक करने के बाद आपका जो delivery address है वो दोस्तों यहाँ पे सेव हो जाएगा। अभी जो मैंने एड्रेस को फिल किया, एड्रेस को भरा, वो एड्रेस यहाँ पर आपको नीचे में दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पर आप देख सकते हो वो एड्रेस यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा। अब दोस्तों आप flipkart से कोई भी सामान ऑर्डर करेंगे तो वहाँ पर आपको एड्रेस को सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो अभी आपने जो एड्रेस को फिल किया है, एड्रेस को भरा है, तो उस एड्रेस को आप सेलेक्ट करके आप flipkart से कोई भी सामान ऑर्डर करके आप अपने घर पे मंगवा सकते हैं। दोस्तों इस तरीके से flipkart में आप एड्रेस को डाल सकते हैं, एड्रेस को फिल कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।